पाताल लोक से तबाही आती रही, धरती हिलती रही, इमारतें ताश के पत्तों की तरह ढहते रहे, हर जगह मातम, चीख पुकार और तबाही। जिसने देखा उसकी आँखें फटी की फटी रह गईं, क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान। प्रकृति के प्रकोप के सामने सब हाथ जोड़े खड़े थे। यहाँ तक कि एक नन्ही सी बच्ची इस दुनिया में आई भी नहीं थी कि उसने ये खौफ का मंजर देखा। माँ के गर्भ से बाहर आने के दौरान उसने ये खौफनाक नजारा देखा। प्रकृति ने कुछ दया तो दिखाई, उस नन्ही सी जान को बख्श दिया, लेकिन उससे माँ का साया हमेशा हमेशा के लिए छीन लिया। मैं अमरजीत सिंह DuniyaDari के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। आज मन भारी है, जो देखा मैंने वो बयां कर पाना मुश्किल है, पर आप तक जानकारी पहुंचाना हमारे इस चैनल का काम है। आप इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए और आखिरी तक देखिए। आपके लिए कुछ सवाल हैं जिसका उत्तर आपको देना है। तुर्की, syria, लेबनान, इजराइल, ये चार देशों के कई शहर सोमवार को सुबह भूकंप से हिल गए, पर सबसे ज्यादा जान माल का नुकसान तुर्की और syria में हुआ, जिसकी तीव्रता 7.8 दर्ज की गई। लेबनान और इजराइल में भी झटके महसूस किए गए, पर यहां कोई नुकसान नहीं हुआ। तुर्की में 12 घंटे में तीन बड़े झटके आए और सबसे पहला सुबह 4 बजे, दूसरा 10 बजे और इतने में भी प्रकृति ने दम नहीं भरा तो तीसरा 3 बजे आ गया। और इसके अलावा 78 आफ्टर शॉक भी दर्ज किए गए, यानी छोटे मोटे झटके जिसका मैग्नीट्यूड 4 से 5 था। तुर्की और syria में बुधवार तक लगभग 8000 से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा चुके थे। लोगों का दावा है कि यह आंकड़ा अभी बहुत बढ़ेगा और लगभग 20,000 के पार हो जाएगा। लोग ये दावा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये ऐसी तीव्रता का भूकंप तुर्की में उन्नीस सौ उनतालीस में भी आ चुका है, जिसमें 30,000 लोगों की मौत हुई थी। 40,000 से ज्यादा लोग घायल हैं। राहत कार्य बड़ी तेजी से चालू है। केवल तुर्की में लगभग 12,000 से ज्यादा लोग प्रभावित हैं और भारत समेत 70 देश बचाव कार्य में जुटे हैं। यहां से आने वाली तस्वीरें केवल और केवल दर्द ही दर्द बयां कर रही हैं। जैसे ही राहत कर्मियों को छोटी सी सफलता मिलती है, लोग खुशी से झूम उठते हैं। ऐसी तबाही के बीच एक किलकारी भी गूंजी। मलबे में दबी एक गर्भवती ने मरने से पहले ही एक बच्चे को जन्म दे दिया। राहत कर्मी इसकी मां को तो नहीं बचा पाए, लेकिन तत्काल उसे अस्पताल में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उस नन्ही सी जान को बचा लिया। सोच कर भी दिल दहल जाता है कि ये बच्ची जिसने एक दिन भी अभी नहीं गुजारा, अब वो जिंदगी भर अपनी मां को नहीं देख पाएगी। फिलहाल पता नहीं कि इस बच्ची के घर का कोई सदस्य बचा भी है या फिर नहीं। हर जगह तबाही ही तबाही और विनाश ही विनाश है। वहीं ऐसी अच्छी तस्वीरों को देखकर लोग खुशी से झूम उठते हैं। कमेंट करके बताइए कि आपको मौका मिले तो इस बच्ची का क्या नाम रखना चाहेंगे। वीडियो में बस इतना ही, फिलहाल मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।